नमस्कार, आज हम पापड़ी चाट बनाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, देखने में जितनी यम्मी है खाने में उतनी ही स्वादिष्ट है। खाने में मज़ा आ जाएगा। इसको बनाने के लिए आठ पापड़ी, एक चौथाई कप उबला हुआ आलू, हरी चटनी दो से तीन बड़े चम्मच, भुना जीरा पाउडर एक तिहाई चम्मच, दो बड़े चम्मच सौंठ चटनी, एक बड़ा चम्मच अनार के दाने लेंगे, दही एक कप ताज़ा, एक से तिहाई छोटी चम्मच लाल मिर्च, एक से तिहाई छोटी चम्मच चीनी। सबसे पहले हम दही लेंगे। दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही फ्रेश होना चाहिए, खट्टा नहीं होना चाहिए। इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सी चीनी, एक तिहाई छोटी चम्मच काला नमक डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। पापड़ी चाट के लिए हमारा दही मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हम एक प्लेट लेंगे, उसमें हम पापड़ी डाल देंगे। मैंने रेडीमेड पापड़ी ली है, आप घर पर भी बना सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और स्वादिष्ट भी बहुत बनती है। पापड़ियों को हमने लगा दी है सात से आठ पापड़ी को, और उसके ऊपर बनाया हुआ दही डाल देंगे। आप स्वाद अनुसार मसाले डाल सकते हैं। दही को हमने डाल दिया है। अब उस पे ऊपर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। इससे इसका स्वाद और खुशबू भी बड़ी अच्छी आती है। लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद हम उबले हुए आलू छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, उनको डाल देंगे। आलू से इसमें बहुत ही स्वाद आ जाता है। और आलू को फिर तीखापन देने के लिए थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, जीरा पाउडर डाल देंगे। थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हमने पहले भी इसमें डाल दिया है। हरी चटनी डाल देंगे। हरी चटनी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सौंठ चटनी डाल देंगे, इससे इसका स्वाद और ही बढ़ जाता है। चटनी भी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और स्वाद लाने के लिए हम इसके ऊपर फिर से दही डाल देंगे, जीरा डाल देंगे भुना हुआ, और डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर। ये बहुत ही स्वादिष्ट और जम्मी बनती है, आप इसको ज़रूर बनाकर खाइए। सौंठ चटनी डाल देंगे। खाकर अपने अनुभव जरूर शेयर करना कि कैसी बनी है। अब तीखापन लाने के लिए हरी चटनी डाल देंगे और, और स्वाद लाने के लिए हमने इसके ऊपर अनारदाने डाल दी हैं। सौंठ चटनी और ग्रीन चटनी हरी चटनी के साथ चाट पापड़ी बहुत स्वाद लगती है। पापड़ी चाट बनकर तैयार हो गई है। और लीजिए, मजा लीजिए, खाइए। और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए, खाइए किसी भी समय। और देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।